जन्म जन्म का साथ है हमारा तुम्हारा।
हमारा तुम्हारा हमारा तुम्हारा।
हाँ अगर न मिलते इस जीवन में तो लेते जन्म दोबारा।
वाह। जी।
तो दोबारा भी जन्म लेकर के मैं मो आ, एक कहावत है देहात में माँ बाप बुज़ुर्ग लोग कहते हैं कि नाने के बाल सयाने लागे।
जी। जी। बहुत अच्छी।
कहना है, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम, आपका मुस्कुराना गजब ढा गया।
जी। वाह वाह। क्या बात है बारे।
एक तो महफिल तुम्हारी हँसी कम न थी, उस पे मेरा तराना गजब ढा गया।
जी। वाह रे भैया बाबा क्या बात है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का फिर से एक और वीडियो में। तो आज हम कुछ पुराने मनोरंजन के संसाधन के बारे में बात करने वाले हैं। हमारे बीच में मौजूद हैं नौटंकी नाच के मालिक आ, मिस्टर इंद्रीश कुमार जी, और ऐसे में हमारे बीच में मौजूद हैं संचालक और मास्टर के पद पे भी हैं बीरबल चौहान जी। और ऐसे में हमारे बीच में आ, आ, महान एक्टर राजा राम जी भी मौजूद हैं। चलिए आज हम जानने का प्रयास करेंगे आखिरकार जो ये नौटंकी विधा है, जो ये मनोरंजन का संसाधन है, जो आज के इस टाइम में विलुप्त होता जा रहा है, आखिरकार ऐसे में इन लोगों ने इस मनोरंजन के साधन को सजो कर रखा है। क्या है इनके मन में और ये लोगों का आगे का क्या प्रोग्राम है, आगे क्या ये लोग चाहते हैं कि इस नौटंकी विधा को जीवित रखना है या नहीं रखना है, सब कुछ आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे और साथ में आप लोग भी जानेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं से करते हैं कंटिन्यू। अभी तक आप लोगों ने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, फेसबुक से देख रहे हैं तो इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और Follow ज़रूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले चलिए हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं। आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सबसे पहले दर्शकों को अपने बारे में परिचय दीजिए, अपना नाम बताइए, ऐसे बताइए।
हाँ दोस्तों, हमारा नाम राजा राम कनौजिया।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बारी बारी से सबसे पहले परिचय कर लेता हूँ, उसके बाद आगे की जानकारी लूँगा। आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
आपके चैनल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों को अपना नाम बताइए।
मेरा नाम सर इंद्रेश कुमार गौतम, ग्राम सभा बूढ़ापुर, तहसील कादीपुर, जनपद सुल्तानपुर का अस्थायी निवासी हूँ।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपका सर स्वागत है हमारे चैनल में। दर्शकों को अपना नाम बताइए।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों से ये निवेदन करूंगा कि आपके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।
जी।
दूसरी बात, मेरा परिचय, मैं बीरबल चौहान और जनता इंटर कॉलेज कुम्ही का मैं जीव विज्ञान का प्रवक्ता भी हूँ, लेकिन मैं हिंदुस्तान शारदा सारगम नाट्य कला संगीत पार्टी, जिसके मालिक हमारे माननीय मास्टर साहब जूनियर हाई स्कूल बूढ़ापुर इंद्रेश कुमार भारती जी हैं और जिसके आप देख रहे हैं राजा राम चौधरी साहब जी जो हमारे बीच में हैं।
जी। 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 जी जी। जी जी। हाँ। हाँ।
हम लोग भले चाहे जो भी हों, संचालक हो या मालिक हो, कुछ भी हो, लेकिन राजा राम चौधरी जी ऑलराउंडर हैं।
जी। जी जी।
तो इसके साथ साथ मैं आ, मालिक जी का और राजा राम चौधरी जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा और सभी नौटंकी प्रेमियों को भी हमारी तरफ से सादर नमस्कार, प्रणाम।
बहुत बहुत धन्यवाद मास्टर साहब। तो चलिए बातों की श्रृंखला हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप अभी हमको यंग दिख रहे हैं, नौजवान दिख रहे हैं और आप एक मास्टर भी हैं, चाहे वो सरकारी मास्टर हो चाहे वो प्राइवेट मास्टर हो।
जी।
जब कोई भी व्यक्ति एक शिक्षा की लाइन में जाता है तो शिक्षा स्तर को बढ़ाने का और भी काम करता है। कहीं ना कहीं आप शिक्षा लाइन को बढ़ा ही रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। आपने उसी को देखते हुए आज नौटंकी नाच के मामले में कदम रखा है और उसको बिखेरने का काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप अट्ठारह से बीस कलाकारों को लेके जाते हैं और उस मनोरंजन के विधा को लोगों तक पहुंचाते हैं और कहीं ना कहीं अपने इस पूर्वांचल की धरोहर का आ, अपने इस पूर्वांचल की धरोहर को अभी तक जीवित कर रख रखा है। और हम चाहेंगे कि सबसे पहले आप अपनी पार्टी का नाम बताइए और आखिरकार आपका ये नौटंकी चलाने का उद्देश्य क्या है वो थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए। आप अपनी पार्टी का नाम बताइए, जिस पार्टी से आपका नौटंकी नाच चलता है।
पार्टी का नाम शारदा सरगम नाट्य कला पार्टी हिंदुस्तान बूढ़ापुर कादीपुर सुल्तानपुर।
जी। जी।
नौटंकी चलाने की विधा हमने प्रोग्राम बहुत देखते रहे, पढ़ते भी रहे, देखते भी रहे।
जी।
आर्केस्ट्रा प्रोग्राम चलता है।
जी।
ये सब देखते हुए हमको संगीत लाइन में कुछ याद आने लगी कि हम भी कुछ करें।
हाँ।
आर्केस्ट्रा में कुछ अभद्रता टाइप गाना वाना सब कुछ चलता है।
जी।
जनता को देखने में हमको बुरा लगा तो हमने उसी को ख़त्म करने के लिए नौटंकी विधा अपना बना करके अपना चालू किए हैं।
जी। जी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतनी, आप इतनी अच्छी सोच रखते हैं। एक चीज़ हम और आपसे जानना चाहेंगे कि जब आप नौटंकी की विधा को स्टार्ट किए, ठीक है, अभी तो मुझे लगता है कि आप नए शस्त्र से इसको आरंभ किया होगा या फिर पुराने शस्त्र से अगर आपने आरंभ किया तो वो कब से आरंभ किया?
जी।
आपकी नौटंकी नाच चलाते हुए कितने साल हो गए वो बताइए।
दस साल हो गए।
दस साल से आप नौटंकी नाच को चला रहे हैं।
जी यस सर।
अच्छा अच्छा, चलिए बहुत अच्छी बात है। और ऐसे में संचालक जी भी हमारे बीच में मौजूद हैं। मास्टर साहब, आ, आपके अंदर ये हुनर कहाँ से आया कि हम एक मास्टर के पद से होते हुए भी नौटंकी नाच में जाएंगे और संचालक का कार्य भी निभाएंगे और साथ ही साथ आप ड्रामा में बखूबी रोल निभाते हैं, थोड़ा ये आइडिया आपको कहाँ से आया?
<laughs> देखिए, एक कहावत है देहात में माँ बाप बुजुर्ग लोग कहते हैं कि नाने के बाल सयाने लागे।
जी। जी। बहुत अच्छी बात।
तो जब बचपना में जौन चीज़ आदमी सीखे रहा था ओके कुछ न कुछ ओकर कुछ गुण आने वाले समय में भी रहता।
जी जी। जी।
तो हम बहुत छोटे थे।
हाँ।
तो जब हम बहुत छोटे थे तो मैं यही काठ का घोड़ा बना बना कर लोगों के जब देखता था तो छोटा काठ का घोड़ा बनाकर और हम लोग डांस करते थे, गांव में चलते थे तो लोग हम लोगों को थोड़ा थोड़ा चावल गेहूं सब देते थे तो मन बढ़ गया।
हाँ। हम्म। हाँ।
और जब मन बढ़ा तो धीरे धीरे थोड़ा सा ड्रामा खेले, ड्रामा खेले, फिर रामलीला खेले और रामलीला खेले तो नौटंकी की भी जो है विधा में आ गए।
हाँ। हाँ। जी।
लेकिन नौटंकी की विधा में जब मैं आया, पहले जब आया उतनी मेरी जो है थिंक नहीं थी, जो थाट मेरे अंदर विचार एक पैदा हुआ।
जी। जी।
और नौटंकी के विषय में जैसे मैं आपको बता दूं, बहुत से चैनल के लोग, बहुत से नौटंकी चलाने वाले बिल्कुल नहीं जानते होंगे, मैं नहीं कर रहा हूँ।
जी। जी। जी।
जैसे आर एक्स लिखा रहता है कि उसको डॉक्टर नहीं जानता, आर एक्स लिख देता है, दवा लिख देता है, सब लोग ले लेते हैं, जिसका अर्थ है टेक it, Latin भाषा में, इन्हें लो।
जी। जी। जी जी बिल्कुल, बहुत सही। ji. जी। जी।
ठीक उसी तरह से नौटंकी कह देना तो सबको अच्छा लगता है।
जी जी।
और बात बात में नौटंकी, घर घर में नौटंकी, हर जगह नौटंकी, संसद में नौटंकी, आते देहातों में नौटंकी, हर जगह नौटंकी थी।
जी। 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 जी।
इसका मतलब क्या है, ये राजस्थान के एक राजा हुआ करते थे बहुत पहले, उनकी पत, धर्म पत्नी का नाम नौटंकी था।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
और जब वो शरीर छोड़ दी तो राजा ने इन्हीं के नाम पर जो है लेख कर, शिलाओं पर लेख कराया।
जी। अच्छा अच्छा। जी।
नौटंकी की शिला पर जो लेख चला तो उस पर वर्णित कराया, जिसको लोगों ने पढ़ करके, कवियों ने पढ़ करके नौटंकी बना दिया।
जी। जी।
तो नौटंकी का मतलब जो है साहित्य ही समाज का दर्पण है।
जी।
साहित्य समाज का दर्पण है।
जी।
साहित्य के सिवा कोई भी समाज का दर्पण यानी दिखाने वाला पथ प्रदर्शक है।
जी। जी।
तो हम लोगों ने नौटंकी की विधा में आया और नौटंकी के माध्यम से हिंदुस्तान की जो परिभाषा है, उत्तर प्रदेश की जो Purvanchal की धरोहर है और Purvanchal की धरोहर जो लोकगीत है, उसको हम लोग बचाने के लिए, उसको अग्रसर करने के लिए जो है हम नौटंकी की विधा में आए और नौटंकी में चल करके हम लोग जो है लगातार कार्यक्रम को कर रहे हैं।
जी। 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 हाँ।
आने वाली पीढ़ी को, न्यू जनरेशन को, जिस तरह से आप कहते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी, ग्रेगर जॉन मेंडल का नियम, ग्रेगर जॉन मेंडल का नियम है कि पीढ़ी दर पीढ़ी ऐसा होता रहेगा।
जी। जी। बढ़ोतरी होती रहे। जी। जी।
तो हम लोग नौटंकी के माध्यम से अच्छी अच्छी संगीत, हमारे अभी मास्टर साहब ने कहा कि ऑर्केस्ट्रा में अश्लील गीत हुआ करता था, तमाम चीज़ जिससे बच्चे जो हैं उनके अंदर अश्लीलता पैदा होती थी।
जी बिल्कुल। जी।
तो हम अच्छे अच्छे ड्रामा के माध्यम से, जैसे रक्षाबंधन हो, बदनसीब किस्मत हो, या जो है आपका इंसान और फ़र्ज हो, तमाम ऐसी चीज़ें हम लोग देश प्रेम पर आधारित, तो हम लोग इस नौटंकी को प्रदर्शित करके लोगों में, जनमानस में ये संदेश देते हैं कि नौटंकी के माध्यम से आपके अंदर ये एक जो है जागरूकता जगे।
जी। जी। जी।
तो इसलिए हम लोग नौटंकी की विधा को अग्रसर कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद मास्टर साहब, आपने मुझे नौटंकी का मतलब बताया, साथ ही साथ जितने दर्शक लोग देख रहे हैं उन लोगों को भी बताया और समझाया आखिरकार नौटंकी का मतलब क्या है, नौटंकी चलाने का उद्देश्य क्या है। बहुत अच्छा लगा मुझे आपकी यह जानकारी। हमारे बीच में राजा राम चौधरी जी हैं।
बाखूबी ये सारे रोल निभा लेते हैं। आप लोग को बता दें, डकैत का काम करना हुआ तो भी ये निभा लेते हैं, हीरो का काम करना हुआ तो भी ये निभा लेते हैं, सेनापति का काम हुआ तो तो भी ये निभा लेते हैं। और तमाम गज़ल और नौटंकी नाच का एक विधा है, जब शुरुआत में नौटंकी होती है तो उसको चौबोला कार्यक्रम बोला जाता है, जो कि अन्य लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। लेकिन जो ये विधाएँ हैं, अगर कोई बुज़ुर्ग हो जो नौटंकी को समझने वाला हो, वो बिल्कुल समझ सकता है आखिरकार ये हो क्या रहा है। और ऐसे में राजा राम चौधरी जी हमारे बीच में मौजूद हैं। हम हम चाहेंगे कि जो कुछ भी आप गज़ल वगैरह वहाँ गाते थे, एकाक गीत वो हमारे दर्शक के बीच में हो जाए। शुरुआत करिए।
हाँ तो लीजिए दोस्तों, एक छोटी सी गीत सुने।
हाँ बिल्कुल।
कहना है, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम, आपका मुस्कुराना गजब ढा गया।
जी। वाह वाह, क्या बात है, बारे।
एक तो महफिल तुम्हारी हँसी कम न थी, उस पे मेरा तराना गजब ढा गया।
जी। वाह रे भैया वाह वाह, क्या बात है, बहुत ही अच्छा लाइन रहा आपका यह। जब आप वो डकैत वाला रोल निभाते हैं, ठीक है, अगर देखा जाए, हम आप हम आप लोग को बता दें कि जब ये नौटंकी का एक कार्यक्रम होता है गांव में, तो छोटे-छोटे बच्चों के अंदर बहुत उर्स, बहुत उत्सुकता रहती है कि मैं भी जाऊंगा नौटंकी देखने के लिए। जब छोटे-छोटे बच्चे मंच के एकदम आगे बैठ के देखते हैं ना, जब डाकुओं का रोल होता है, जब डाकू जैसे ही बाहर निकलते हैं वो बच्चे डर जाते हैं। आखिरकार वो क्या होता है भयानक सीन, मैं थोड़ा जानने का प्रयास करूंगा राजा राम जी से, वो क्या होता है सीन?
सीन ऐसा है कि भाई पहनाव के हिसाब से बच्चे हों या बुज़ुर्ग हों, थोड़ा डरते हैं, क्योंकि उनका पहनाव ऐसा है, उस भेष में है।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ।
और निकलने के पहले हम लोग सोचते हैं कि हर घड़ी हर वक्त हमें होशियार रहना चाहिए, सोते हुए शेर से गफलत न रहना चाहिए, क्योंकि घेर ले कब मौत किसको ये न कोई जानता, इसलिए हर वक्त हमें होशियार रहना चाहिए।
हाँ। हाँ। जी। हाँ हाँ बिल्कुल। जी। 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 होशियार रंजन, वाह वाह, क्या बात है, वाह रे राजा राम भैया वाह, बड़ा ही अच्छा आपने लाइन बोला, दिल छू गया। और ऐसे में हमारे मालिक साहब हमारे बीच में मौजूद हैं। हालांकि ये कोई रोल नहीं निभाते हैं, लेकिन इनके ऊपर जो भी 18 और 20 आदमी रहते हैं उनकी जिम्मेदारी होती है, कैसे लोगों तक सारा सामान पहुंचाना है, कैसे सारा अरेंजमेंट करना है, कहां से मुझे किस तरीके से लोगों से बात करना है। बहुत सारी समस्याएं भी होती हैं। अगर देखा जाए नौटंकी नाच चलाना किसी की बस की बात नहीं है। 18 से लेकर 20 आदमियों को एकजुट रखना और उनके सभी बातों को कहना और सुनना समझना एक मालिक के ही बस की बात होती है। ऐसे में हम जानने का प्रयास करेंगे आखिरकार इंद्रेश जी को क्या-क्या परेशानियां झेलनी होती है।
जैसे कि आपके पार्टी में 18 से 20 कलाकार होते होंगे, ठीक है।
जी।
अगर देखा जाए आजकल जो डांसर है, ठीक है, लोगों का डिमांड होता है मुझे यंग डांसर चाहिए, कोई बूढ़ा डांसर नहीं चाहिए, ठीक है।
जी।
ऐसे में कहीं ना कहीं आपको ढूंढना होता होगा कि आ, आप एक यंग डांसर को लेके आएँ, तो तमाम सारी आपको परेशानियां होती होगी, वो थोड़ा बताइए क्या क्या परेशानियां होती है आपको?
परेशानी सर बहुत होती है, लेकिन हम लोग जब जहाँ प्रोग्राम करना पड़ता है, हम लोग अपने स्कीम्स अपने उथा से हमारे सहयोगी गण राजा राम और संचालक महोदय सब जुट करके कहीं ना कहीं से व्यवस्था करके वो अपना काम पूरा करते हैं।
जी। हाँ। अच्छा, जब सुबह के टाइम में जिसके यहाँ आप प्रोग्राम करते हैं, जब पैसा लेने की बारी आती है, वहाँ पे क्या सीन होता है, वो थोड़ा बताइए।
वहाँ पे सीन, वहाँ हमारा प्रोग्राम बंद होने के पहले प्रोग्राम अच्छा होता है, तुरंत पैसा मिल जाता है, वहाँ कोई दिक्कत हमें नहीं होती है।
हाँ। जी। बाई मिस्टेक किसी कलाकार से अगर कोई आ, वो गलत सीन हो गया या फिर कोई कलाकार आपका नहीं आया जिसकी डिमांड होती है, कहीं ना कहीं देखिए हम लोग तो मनुष्य हैं, मशीन तो है नहीं कि जब मर्जी तेल डालिए और हम लोग चलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है।
जी।
हम लोग को यहाँ कलेजे से बोलना पड़ता है और ये शरीर है, चढ़ाव उतार होता रहता है, ठीक है।
जी। जी।
ऐसे में कहीं ना कहीं आपके कुछ ऐसे कलाकार होते होंगे कि वो किसी कारणवश नहीं आ पाते होंगे, उस समय आपको क्या झेलना पड़ता होगा?
उस समय हमारे ही कलाकार जो 18 से 20 लोग रहते हैं, उसमें सबका रोल जो दिया जाता है, अगर वो नहीं आए तो उसमें सब सब रोल जानते हैं, जितने एक्टर हमारे हैं सब वो सब रोल जानते हैं, वो नहीं आया तो वो उसका रोल वो कर देंगे।
हम्म। हम्म। है। जी। अच्छा अच्छा। लेकिन जब सुबह के टाइम जिसके माध्यम से आप कार्यक्रम करने गए हैं, अगर जैसे आजकल मैंने देखा लोगों का कार्यक्रम सोशल मीडिया पे है, अगर कोई आपका कार्यक्रम सोशल मीडिया पे देख के आपको बुला रहा है तो उसने जितना कार्यक्रम आपका सोशल मीडिया पे देखा है उसको बखूबी उतना ही कार्यक्रम उतने ही लोग उसको चाहिए वहाँ पे।
जी। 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 नहीं तो
अगर ऐसे में वो आपका बंदा नहीं वहाँ पे मौजूद हो पाए तो पार्टियाँ क्या करती हैं?
उस समय जैसे सब न्यूज़ जो हमारे यूट्यूब पर देख रहे हैं, अगर उतने का डिमांड है, अगर उसमें सब आदमी एक, एक साथ नहीं रह सकते, उसमें कुछ इधर उधर भी हो सकते हैं, लेकिन काम वहाँ पूरा होगा, काम पूरा होगा।
हाँ। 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 अच्छा, काम पूरा हो।
और ताकि ये कि अगर उसी में से कलाकार कोई ख़त्म भी हो जाता है तो अब उस यूट्यूब पे देखे हैं तो अब उसको हम कहाँ से लाएंगे, उसका डुप्लीकेट हम तो किसी को बना के दिखाना भी पड़ेगा ना।
जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल। तमाम ऐसी समस्याएं होती हैं, बहुत सारी शिकायतें हमारे पास आए हुई हैं कि आ, जैसे देखिए ये मनुष्य का शरीर है, कभी किसी का कोई भरोसा नहीं है किसी के साथ क्या हो सकता है। ऐसे में तमाम परेशानियां झेलना पड़ता है, इंद्रेश जी ने हमसे बताया। और ऐसे में मास्टर साहब हमारे बीच में हैं। मास्टर साहब, जब आप सीन को बिखेरते हैं स्टेज के माध्यम से। कहीं न कहीं मैंने आपको देखा है कि आप बाखूबी डकैत का रोल, बाखूबी हीरो का भी रोल निभाते हैं। आप भी एक ऑलराउंडर कलाकार हैं, ठीक है। आप आपका भी एक सीन मैंने देखा था फूलन देवी की, फूलन देवी और विक्रम सिंह का लव स्टोरी, लव स्टोरी था ना, वो लव स्टोरी में क्या कुछ होता है वो थोड़ा बताइए लोगों को।
देखिए, जहाँ तक फूलन देवी की बात, देखिए जहाँ तक फूलन देवी की बात है, आ, मैंने उसमें विक्रम सिंह मल्लाह का काम किया था और मैं डाकू विक्रम सिंह था।
हाँ, वो सीन के हिसाब से। जी। जी। जी।
तो हमारे मास हमारे मास्टर साहब ने जब प्रस्ताव दिया कि लोगों की मांग है कि फूलन देवी खेलना है, तो हमने कहा खेलिए।
थोड़ा सा आगे आ जाइए आप। जी। जी।
हालांकि मैं पुस्तक कभी देखा नहीं था, लेकिन मैंने इनसे बोला कि मैं विक्रम सिंह का ही काम करूँगा।
जी। हाँ। अच्छा अच्छा।
मेरी अपनी आदत है कि मैं किताब कम देखता हूँ और याद ज़्यादा करता हूँ, ये अपनी आदत है।
जी। जी। जी बिल्कुल। जी।
और आप देखे भी होंगे मैंने मंच पर कहीं मिसिंग कहीं मिसिंग नहीं किया रहा होगा, उसे मिसिंग हो जाती है, लेकिन वहाँ मैं फूलन देवी का इसलिए बखूबी से मैं उनका साथ दिया कि मैं फूलन देवी का बहुत फेवरेट, बैंडिट क्वीन का, विश्व में हिंदुस्तान की दस सुंदरी फूलन देवी की जो बीस बीस आतताइयों का मर्डर करने वाली ऐसी हमारी वीरांगना फूलन देवी का ये नौटंकी आज रखने जा रहे हैं।
जी बिल्कुल। जी। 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 जी।
तो ऐसे में मैं विक्रम सिंह का काम किया और विक्रम सिंह का काम करके फूलन देवी को जो है गुंडों से उसके चंगुल से छुड़ाया। और फूलन देवी ने कहा कि यदि तुम मानते हो तो मेरी शादी तय है।
जी। जी।
मैंने कहा तुम्हारी शादी तय है तो मैं आपको बधाई देता हूँ, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर आप चाहो तो मैं शादी को तोड़ दूं, चूँकि तुम जैसा मुझे कोई जीवन साथी नहीं मिलेगा।
जी बिल्कुल। हाँ। नहीं मिल सकती।
तो ऐसे में मैंने कहा कि इनको लगता है कि जीवन साथी इनका सही नहीं है, तो मैंने फूलन देवी के साथ मोहब्बत किया, प्यार किया।
जी।
चूँकि उस समय फूलन देवी टूट चुकी थी, समाज ने तोड़ दिया था और लोगों ने तोड़ दिया था, तो ऐसे ऐसी फूलन देवी को जो है मोहब्बत की सख्त ज़रूरत थी, तो इसलिए मैंने मोहब्बत किया और मोहब्बत के माध्यम से मैंने फूलन देवी को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया।
हाँ। जी बिल्कुल। जी। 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 हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल। मास्टर साहब हम चाहेंगे कि जो जो वो लाइन थी, मोहब्बत की जो लाइन थी, थोड़ा एक आध वो लाइन हो जाए हमारे दर्शकों।
हाँ। देखिए, हम, हम हमारी जो मोहब्बत की लाइन होती है, मैंने आपको कई बार बताया और मंचों के माध्यम से भी मोहब्बत की परिभाषा को परिभाषित किया हूँ।
हाँ। जी। जी। जी जी बिल्कुल।
कहीं कहीं मैं लव is blind बोलता हूँ, लेकिन कहीं कहीं लव is God बोलता हूँ।
जी जी बिल्कुल। जी।
तो मेरा सबसे ज़्यादा मोहब्बत में यही है कि अच्छे अच्छे कवियों ने, अच्छे अच्छे गीतकारों ने लिख दिया कि जन्म जन्म का साथ है हमारा तुम्हारा।
हाँ। हमारा तुम्हारा, हमारा तुम्हारा, वाह।
हाँ, अगर न मिलते इस जीवन में तो लेते जन्म दोबारा, तो दोबारा भी जन्म लेकर के मैं मोहब्बत तुम्ही से करूंगा।
जी। जी।
यहाँ तक कवि ने लिख दिया कि जब से घूमे धरती ये सूरज चंदा तारे, तब से मेरी निगाहें तुझको करे इशारे, रूप बदल कर मैंने गोरी फिर से तुझे पुकारा, जन्म जन्म का साथ है हमारा तुम्हारा।
जी। वाह वाह। जी। वाह मास्टर साहब वाह।
तो इस सब मार्मिकताओं के द्वारा एक समाज को एक संदेश जाता है कि प्यार और मोहब्बत के द्वारा ही जीवन जिया जा सकता है।
जी। जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात। मास्टर साहब जब आप निकलते हैं, जब डाकुओं से मुकाबला होता है आपका, उस समय आप बहुत सारे शेर बोलते हो, ठीक है?
जी। हाँ, जी।
वो शेर मैं चाहूँगा कि हमारे दर्शकों के बीच में हो जाए।
<laughs> देखिए शेर बोलना मेरी अपनी आदत है और लोग मुझे जानते हैं कि ये शेरबाज है ही है।
हाँ। जी जी बिल्कुल। जी। जी हाँ बिल्कुल।
जहाँ तक आप अभी बोल रहे थे हमारे मालिक जी को कि और अठारह बीस लोग हैं, नौटंकी होती है, नौटंकी में कहीं नौटंकी तो नहीं हो जाती है, लेकिन ऐसा मेरी तरफ से मैं और मेरे राजा राम जी या जो भी मेरे कलाकार हैं, मेरे कलाकार जो हैं आ, हम लोग चाहे उनको कम या ज़्यादा जो भी करते हैं, हम लोग पे करते बहुत ज़्यादा, हमारे में कोई दिक्कत नहीं होती है।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। जी। हाँ। जी। जी।
और डीलिंग करने को सब जिसको जैसे हम हमको बाड़ी से डीलिंग करना है, आपको मैनेज करना है, आपको परिश्रम करना है, तो सब लोगों का अलग अलग ढंग से जो है सब अपनी मैनेजिंग कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है।
जी। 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 जी।
जहाँ तक रहा शेर की बात, तो मैं ज़्यादातर इतना ज़रूर कहूँगा कि अपनी इच्छाओं का दमन करो
हम्म। हम्म। जी। जी।
भारत के नागरिकों के लिए।
जी जी।
नौटंकी की विधा के माध्यम से बताता हूँ, अपनी इच्छाओं का दमन करो, हाथ गद्दारों के अब ना ये वतन करो, अरे लहू से सींचा है इसे भगत सिंह ने, आज बर्बाद ना वतन करो।
जी बिल्कुल। जी। वाह। वाह वाह। वाह रे मास्टर साहब वाह।
तो हम उसके शेर के माध्यम से लोगों को जगाने का काम करते हैं। लेकिन कभी-कभी जब बड़ा व्यक्ति छोटे को कब्जा कर लेता है तो वहाँ मैं कभी-कभी बोल जाता हूँ कि मेरे प्यारे दोस्तों, यदि नदी के किनारे ये सारे सियासतबाज बस जाएं तो गरीबों के प्यासे ओंठ एक बूंद पानी को तरस जाएं।
हाँ। जी। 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 जी।
गनीमत है कि इन दलालों पर भगवान पर चलती नहीं, नहीं तो सारे बादल उन्हीं के खेतों में बरस जाए।
जी जी। वाह वाह वाह, क्या बात है।
तो इसलिए हम शेर के माध्यम से जो है लोगों को जगाने का काम करते हैं। आज आपके इस चैनल के माध्यम से हम लोग जो अपनी अपने अंदर की बात कर रख रहे हैं, ये इसके लिए हम आपका बहुत बहुत जो है आभार प्रकट करते हैं कि आप जैसे चैनल वालों ने हम जैसे नाचीज को जो है Interview हम लोगों के लिए, इसके लिए राजा राम चौधरी साहब हमारे हैं या हमारा हिंदुस्तान शारदा सरगम नाट्य कला पार्टी के जितने भी कलाकार हैं वह जहाँ देख रहे होंगे उनको उनकी तरफ से आपको खूब खूब आशीर्वाद हमारी तरफ से।
बात को रख रहे हैं। जी। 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 धन्यवाद आप लोगों का। जी बहुत अच्छा लगा कि आपने शेर सुनाया और कुछ गीतों के माध्यम से हमारे ऑडियंस का मनोरंजन किया। और ऐसे में एक और शेरबाज हमारे बीच में मौजूद हैं, राजा राम चौधरी जी। चलिए उनके भी माध्यम से कुछ शेर हो जाए। राजा राम जी थोड़ा एक दो शेर हो जाए, दर्शक बेसब्री से इंतजार कर रही है आपके उस शेर का, बिल्कुल हो जाए।
कहना है, गुल है खंजादन, गुल है खंजादन यूँ नहीं मालूम, किसने लूटा चमन नहीं मालूम, किसके हाथ होगी मिट्टी, कौन देगा कफन नहीं मालूम।
हाँ बिल्कुल कहिए। ओहो वाह, ओहो नहीं मालूम। वाह रे भैया वाह, क्या बात है, बड़ी ही अच्छी लाइन रही आपकी, बड़ा ही अच्छा आपका शेर रहा, बड़ा ही पसंद आया। कुछ आप लोग जो नौटंकी विधा को पसंद करते हैं, जैसे आप मालिक हैं, जो लोग नौटंकी विधा को देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, पसंद करते हैं, उनको क्या कहेंगे आप अपने इस, अपने इस पार्टी के माध्यम से और अपने माध्यम से क्या उन तक संदेश देना चाहेंगे आप?
हम अपने पार्टी के माध्यम से उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं।
अच्छा अच्छा, चलिए बहुत अच्छी बात है। अच्छा एक सवाल है कि जैसे अभी तो आप नौटंकी चला रहे हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है, आप इसको कब तक चला ले जाएंगे, कुछ आइडिया है या जब तक चल रहा है तो चलता रहेगा?
नहीं, जब हमारे सहयोगी जितने हैं सब साथ में रहेंगे, हम जब तक रहेंगे तब तक चलाएंगे
हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है।
और अच्छा प्रोग्राम करेंगे, अच्छी नौटंकी चलाएंगे।
और आपसे एक चीज़ और हम जानना चाहेंगे, जैसे कि नौटंकी नाच की जो विधा है, कहीं ना कहीं ये Purvanchal की धरोहर है, आन बान शान है।
शान।
ऐसे में देखा जाए तो आप लोग बहुत दूर दूर तक कार्यक्रम करते होंगे, मेरे हिसाब से ऐसा लगता है कि आप बनारस, गाजीपुर, चंदौली और तमाम अन्य बाहर राज्यों से फ़ोन भी आता होगा, क्या कुछ ऐसा आपके साथ?
जी। जी। होता है, फ़ोन करते हैं बहुत से लोग।
हाँ, तो वहाँ जाने के लिए आप क्यों हिचकते हैं?
वहाँ जाने के लिए जैसे प्रोग्राम फ़ोन से करते हैं कि फ़ोन से करते हैं तो उसमें जो है ना आदमी मैंने देखा हूँ ना कुछ किया हूँ, कौन फ़ोन से बुक कर दिया और वहाँ गए तो पता नहीं फ़ोन बंद हो गया, तब हम क्या करेंगे।
हाँ। हाँ, नहीं नहीं, मेरा कहने का मतलब ये है जैसे बाहर अन्य राज्यों से लोग आपको बुलाते हैं, अच्छी बात है। मैं चाहता हूँ आपके इस सुल्तानपुर ज़िले का नाम रोशन हो। कहीं ना कहीं आप लोग एक सुल, आप सुल्तानपुर ज़िले से बिलोंग करते हैं और आप अपनी नौटंकी प्रोग्राम को इस तरीके से सजो कर रखा है, वो अन्य राज्य के भी लोग पसंद करते हैं। हम चाहते हैं कि आप अपनी इस विधा को ले जाकर अन्य राज्यों में भी खरीदने का काम करें। जो लोग को आप नहीं देखें, नहीं पहचानते, उनसे सीधा डिमांड रखिए कि हम भैया दस हज़ार पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा लेंगे, वहाँ तो आपका कोई नुकसान नहीं होगा मुझे लगता है।
नहीं, नुकसान नहीं है।
तो अगर आपको पैसे मिल रहे हैं तो पैसे लीजिए और कमाइए, और अपने साथ जितने भी अठारह से बीस लोग काम कर रहे हैं उनको भी साथ कमाने का मौका दीजिए।
जी।
हाँ।
चाहे एक स्टेट नहीं, चाहे जितनी दूर का हमको मिलेगा प्रोग्राम, हम वहाँ जाने के लिए तैयार हैं।
अच्छा चलिए बहुत अच्छी बात है। और मास्टर साहब जाते जाते आप लोगों को क्या कहेंगे?
जाते जाते मैं भारतवर्ष के नौटंकी को जितने लोग पसंद करते हैं और भारत की धरोहर लोकगीत को जैसे कजरी, बिरहा, सोहर, नकटा जो भी होता है, ये Purvanchal की धरोहर को लोग सजो कर रखें और अगर इसको लोग बचा कर रखेंगे तो आने वाले भविष्य में लोकगीत जो है इनकी धरोहर बनी रहेगी और इसको जो है सृजन करें।
हाँ। जी। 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 जी।
दूसरी बात, जैसे अभी आपने मास्टर साहब से कहा, लेकिन मेरा अपना जहाँ तक है, मैंने संत कबीर नगर, गोरखपुर, फैजाबाद, तमाम ऐसे आजमगढ़, तमाम ऐसे ज़िलों में, बहुत से ज़िलों में चल करके कार्यक्रम किया है।
जी। जी। जी जी। जी।
तो जाता हूँ, ऐसा नहीं है, अगर वो लोग बुलाते हैं, जैसे भट्ट साहब बोले कि दिक्कत होती है, लेकिन अगर बजट को जो है सही ढंग से वो करते हैं तो हमारा प्रोग्राम चलता है।
जी। जी। जी।
तो मैं समस्त जनमानस को, समस्त देशवासियों को निवेदन करना चाहूँगा हाथ जोड़ करके कि आप लोग नौटंकी को खूब देखिए और आपके चैनल को खूब सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले समय में हमारे वंशजों को मालूम रहे कि हमारी लोकगीत की धरोहर नौटंकी भी एक विधा है और एक धरोहर है।
जी। जी जी। जी।
इसी के साथ मैं अपनी तरफ से लोगों को जय हिंद करता हूँ, भारत माता की जय करता हूँ, सत्यमेव जयते।
बहुत बहुत धन्यवाद मास्टर साहब आप आपका। आप लोग देख रहे थे हमारे बीच में अभी मौजूद थे नौटंकी नाच के मालिक और उनके संचालक और उनके बेस्ट एक्टर राजा राम चौधरी जी। सभी लोगों ने अपनी अपनी बात रखी। बाकी आप लोग का क्या विचार है कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि जो लोग नौटंकी को मजाक बनाते हैं और जो लोग इसको पकड़ के खींचने का काम करते हैं उन लोग को सबक मिले कि नहीं, नौटंकी नाच विधा भी अपनी एक धरोहर है और इसको सजो कर रखने का काम ये आ, हमारे तीन भाई लोग मिलकर कर रहे हैं और साथ में अन्य पार्टी के लोग भी मिलकर कर रहे हैं। इसको आप लोग सजोने का काम करिए, ना कि बिखेरने का काम करिए। आने वाली पीढ़ियों को पता पता चले कि हमारे Purvanchal में ऐसी धरोहर है जो कि मनोरंजन जो कि मनोरंजन के संसाधन थे। बाकी आपका क्या विचार है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो ज़्यादा कुछ ना कहते हुए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक पे।